बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। सिर्फ इतना पूछा जाता है कि anekantvad किस धर्म से संबंधित है। मैंने इसके ऊपर यही क्वेश्चन देखा अक्सर, बाकी देखा नहीं। क्या है ये? ये इतना इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर इसको सब लोग अपना लें तो संसार से सारी समस्याएं खत्म हो जाएं। anekantvad इतना बढ़िया कॉन्सेप्ट है। एक्चुअली ईश्वर के स्वरूप को लेकर के आप किसी या किसी भी किसी भी चीज़ को लेकर के आप किसी निष्कर्ष पर नहीं पहुंच सकते, क्योंकि सत्य जो है, सत्य वो है जिसको हम नहीं जानते। भाई सत्य क्या है? सत्य वो है जो हमारी ज्ञान से परे है। तो जब उसको नहीं जानते तो उसके सामने हम अंधे हैं। तो सत्य को जो भी बताएगा वो अपने अपने नजरिए से बताएगा, और हो सकता है कि वो सत्य बोल रहा हो लेकिन दूसरे के लिए वो असत्य बोल रहा हो, यह भी हो सकता है। कंफ्यूजिंग? कंफ्यूजन में जाने की जरूरत नहीं, मैं समझाता हूं आपको। ऐसे समझिए कि ईश्वर क्या है किसी को नहीं पता। मैंने देखा ईश्वर? नहीं देखा। आपने भी नहीं देखा, मेरे ख्याल से किसी ने नहीं देखा। तो उसकी खोज में चलते हैं साहब। तो ईश्वर की खोज में गए कई लोग। अब चार अंधे, अब अंधे क्यों कह रहा हूं? क्योंकि उनको सत्य का ज्ञान नहीं है। चार अंधे एक जंगल से जा रहे थे, जंगल से जा रहे थे तो एक हाथी उनको मिलता है। ये हाथी है साहब, हाथी बनाने की कोशिश करता हूं मैं, लेकिन इस ये मुझसे कभी भी आज तक हाथी बना नहीं है भाई। ये हमेशा कुछ और ही बन जाता है, कुछ चूहा टाइप बन जाता है। शायद इस बार बन जाए, नहीं बना, चूहा ही बन गया भाई, खैर नहीं भाई। <laughs> तो दिस इज हाथी। मान लीजिए जैसे मैथ में मानते हैं ना एक्स होता है, जैसे ये मान लीजिए हाथी है, तो चार अंधे यहां पहुंच जाते हैं। एक आदमी, एक अंधा यहां खड़ा हो जाता है, एक अंधा यहां खड़ा हो जाता है, एक अंधा यहां खड़ा हो जाता है और एक अंधा यहां खड़ा हो जाता है। अब ये कहता है कि देखो हमारे सामने कुछ चीज है, पता है तुमको क्या है? हमारे सामने डाल है, पेड़ की डाल है, देखो। फिर ये कहता, बोले यार पागल हो तुम, हमारे सामने एक दीवार है, प्रत्यक्ष दिख रही है दीवार, देखो सामने दीवार है, तुम गधे आदमी बिल्कुल तुम। तो अरे यार गधा नहीं हूं मैं, देखो ये डाल है। तीसरा ये ये भी था यहां पे, ये कहता है यार तुम दोनों बेवकूफ हो, हमारे सामने जो चीज है वो एक रस्सी है, क्योंकि वो पूंछ देख रहा है, वो रस्सी है, वो रस्सी को सत्य मान रहा है, उसका सत्य रस्सी है। चौथा अलग बैठा हुआ है ऊपर की तरफ यहाँ पे, वो कह रहा है यार तुम तीनों बेवकूफ हो, हमारे सामने एक पंखा है, क्योंकि इसका जो कान था ये इसके कान को छू रहा था, बोले हमारे सामने एक पंखा है। अब ये बताइए इनमें से कौन झूठ बोल रहा है? कोई झूठ बोल रहा है इसमें से? कोई झूठ नहीं बोल रहा, सब सत्य बोल रहे हैं। सबका अपना अलग अलग सत्य है। सत्य को देखने का नजरिया सबका अलग अलग होता है, सबका अलग अलग होता है। और आप जिस नजरिए से जिस चीज को देख रहे हैं, ठीक है वो सत्य है, अब आपका सत्य है, लेकिन दूसरा आदमी उसको किसी और नजरिए से देख रहा है तो वो उसका सत्य है, वो असत्य नहीं बोल रहा है। आप ये समझिए इस बात को, वो असत्य नहीं कह रहा है। आपको एक और एग्जाम्पल मैं देता हूं।
कि कुछ न्यूज़ चैनल ऐसे हैं जो मान लेते हैं कि बीजेपी आजकल बीजेपी की शासन सब जगह है तो कुछ न्यूज़ चैनल ऐसे हैं जो बीजेपी की तारीफ ज़्यादा करते हैं। मैं नाम नहीं लूंगा उनका, आप जानते हैं। कुछ न्यूज़ चैनल ऐसे हैं जो बीजेपी की बुराई ही बुराई करते हैं। मान लेते हैं कि एक चैनल एक्स है, एक चैनल वाई है, ये बीजेपी को बहुत सपोर्ट करने वाला है और ये बीजेपी को सपोर्ट करने वाला नहीं है, ऐसा मान लेते हैं। तो मान लेते हैं टमाटर की कीमतें बढ़ गई, तो अब ये जो सपोर्ट करने वाला चैनल ये कहाँ जाएगा? ये किसान के पास जाएगा। किसान से पूछेगा, हाँ भाई कीमतें अच्छी मिल रही हैं आपको, अब तो अब तो अच्छा लग रहा है आपको, क्या कहना है आपको बीजेपी सरकार के बारे में? वो कहेंगे सर बहुत अच्छा लग रहा है, हमें तो बड़े अच्छी कीमतें लग रही हैं। लेकिन इसी समय ये जो एंटी पार्टी वाला है ये जाएगा गृहिणियों के पास, महिलाओं के पास, पूछेगा हाँ भाई टमाटर बड़े महंगे हो गए, तो क्या कहना है आपको? महिला कहेंगे अरे हम तो बड़े परेशान हैं, हमारी बजट बिगड़ गया है, ये हो गया है, वो हो गया है। ये कहेंगे देखिए गृहिणी कितने परेशान है, देखिए देश में क्या हो रहा है, कितनी महंगाई हो रही है। और ये वाला कहेगा देखो कितना अच्छा प्राइस मिल रहा है। समझ रहे हैं? अब मामला उल्टा हो गया, टमाटर सस्ता हो गया, टमाटर सस्ता हो गया तो अब ये जाएगा कहाँ? ये जाएगा किसानों के पास कि किसान भाई टमाटर की आपके सुनने में आया आजकल अच्छी कीमत नहीं मिल रही है, क्या कहना है आपको? किसान कहेंगे बड़ा परेशान है साहब, बोले देखिए साहब कितना परेशान है लोग बीजेपी के राज में। अब ये कहाँ जाएगा? ये जाएगा गृहिणियों के पास। आपको बताइए आपको क्या कहना है, टमाटर बड़े सस्ते हो गए, बोले हाँ बड़ा अच्छा लग रहा है, बड़ा बढ़िया हो रहा है। आप समझ रहे हैं? दोनों में से क्या कोई झूठ बोल रहा है? नहीं बोल रहा है। दोनों के चीजों को देखने का नजरिया अलग है। आप समझ में आ रहा है आपको? <coughs> ये जगह हर जगह ये चीज एप्लीकेबल है। धर्म की बात करूं, मेरा धर्म अच्छा, तेरा धर्म अच्छा, तेरा धर्म अच्छा, अरे भाई सबके धर्म अच्छे हैं, सबका ईश्वर को देखने का नजरिया, ईश्वर की पूजा करने का तरीका अलग है। सबका धर्म अच्छा है, सबकी सोच अलग है, लेकिन सबकी सोच सही है, सबकी सोच अच्छी है। इस बात को अगर अपने जीवन में आप उतार लें तो मजा आ जाए, बिल्कुल मजा आ जाए। ये है, है ANEKANTVADA, जो किससे संबंधित है? जो जैन धर्म से संबंधित है, इसको याद रखिएगा।